pkl season 10 का पहला लेग कंप्लीट हो चुका है। पहला लेग था अहमदाबाद लेग। लास्ट वीडियो में हमने टॉप 10 रेडर्स के बारे में बात किया। आइए इस वीडियो में बात करते हैं टॉप 10 डिफेंडर्स के बारे में। आखिर कौन से वो डिफेंडर्स है जिनके पास अभी सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट्स है 11 मैचेस कंप्लीट होने के बाद? आइए इस वीडियो में फटाफट जान लेते हैं। नंबर 10 के साथ शुरुआत किया जाए तो नंबर 10 पे यू मुंबा के रिंकू शर्मा है, राइट कॉर्नर के बेहतरीन डिफेंडर। इन्होंने दो मैचेस खेले एंड इन दो मैचेस में इनके पास टोटल 6 टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं। यूपी योद्धास के खिलाफ 6 टैकल पॉइंट स्कोर किया था, हाईफाई जड़ा था एंड गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट एक भी पॉइंट स्कोर नहीं कर पाए एंड इसी 6 पॉइंट्स के साथ नंबर 10 पे है। नंबर 9 की बात की जाए तो नंबर 9 पे गुजरात जायंट्स के सौरभ गुलिया है, राइट कवर के बेहतरीन डिफेंडर। इन्होंने 4 मैचेस खेल लिए एंड इन 4 मैचेस में इनके पास 7 टैकल पॉइंट्स है। तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट 1 पॉइंट, बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट एक भी पॉइंट नहीं लिया, यू मुंबा के अगेंस्ट 2 tackle points and Patna Pirates के अगेंस्ट 4 टैकल पॉइंट स्कोर करने के साथ नंबर 9 पे सौरभ गुलिया है। नंबर 8 की तरफ बढ़े तो नंबर 8 पे बेंगलुरु बुल्स के विशाल लाथर है। विशाल लाथर एक बहुत ही बेहतरीन लेफ्ट कवर के डिफेंडर है। इन्होंने 2 मैचेस खेले एंड इन 2 मैचेस में इनके पास 7 टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं। गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट इन्होंने 3 टैकल पॉइंट स्कोर किया था एंड बंगाल वॉरियर्स के अगेंस्ट 4 टैकल पॉइंट स्कोर किया था। तो इन 2 मैचेस में कंसिस्टेंट रहे विशाल लाथर। नंबर 7 की तरफ बढ़े तो नंबर 7 पे गुरदीप सांगवान है। यूपी योद्धास के गुरदीप सांगवान जो लेफ्ट कवर के डिफेंडर है, इन्होंने 2 मैचेस खेले एंड इन 2 मैच में इन्होंने 7 टैकल पॉइंट स्कोर किया है। यू मुंबा के अगेंस्ट 2 टैकल पॉइंट स्कोर किया था एंड हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट इन्होंने हाईफाई जड़ा था, तो इसी के कारण गुरदीप नंबर 7 पे है। नंबर 6 की तरफ बढ़े तो नंबर 6 पे महेंद्र सिंह है। महेंद्र सिंह यू मुंबा के एंड लेफ्ट कवर के डिफेंडर है। इन्होंने 2 मैचेस खेले एंड इन 2 मैचेस में इनके पास टोटल 7 टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं। यूपी योद्धास के अगेंस्ट 2 टैकल पॉइंट स्कोर किया था एंड गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट इन्होंने हाईफाई जड़ा था, जिसके कारण 7 टैकल पॉइंट्स इनके पास हो चुके हैं। अब यहाँ पे टॉप 5 डिफेंडर्स पे नजर डालें इससे पहले मैं छोटा सा समय आपसे लेना चाहता हूँ। आज जिन्होंने भी अभी तक Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, आप हमारे Telegram चैनल को फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। जिन्होंने ऑलरेडी ज्वाइन कर लिया उनको पता है कि मैच की कवरेज जो प्लेयर्स के आंकड़े हैं वो सबसे पहले शेयर किया जा रहा है। तो अगर आपको कबड्डी के हर एक अपडेट सबसे पहले जानने हैं तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे देने वाला हूं, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर 5 पे गुजरात जायंट्स के फजल अत्राचली है। फजल अत्राचली लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है। इन्होंने 4 मैचेस खेल लिए एंड इन 4 मैचेस में इनके पास टोटल 8 टैकल पॉइंट्स हो चुका है। तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट 3 टैकल पॉइंट्स, बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट 1 टैकल पॉइंट, you Mumba के अगेंस्ट 4 tackle points and Patna Pirates के अगेंस्ट एक भी पॉइंट इन्होंने स्कोर नहीं किया, तभी भी आठ टैकल पॉइंट्स इनके खाते में आ चुके हैं। नंबर चार की बात की जाए तो नंबर चार पे पटना पायरेट्स के नीरज कुमार है, राइट कवर के बेहतरीन डिफेंडर एंड फॉर्म में वापस आ चुके हैं बिकॉज दो मैचेस में ही इनके पास टोटल आठ टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं। तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट चार टैकल पॉइंट स्कोर किया था एंड गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट भी चार टैकल पॉइंट स्कोर किया था। तो नीरज कुमार बहुत ही अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। एंड इसी के साथ नंबर तीन की तरफ बढ़े तो नंबर तीन पे भी पटना पायरेट्स का खिलाड़ी है जो यहाँ पे अंकित जागलान है, लेफ्ट कॉर्नर के बेहतरीन डिफेंडर, एक उभरते डिफेंडर जो यहाँ पे सादलू की पोजीशन पे खेल रहे। अपने डेब्यू मैच में पांच टैकल पॉइंट स्कोर किया था, हाईफाई जड़ा था एंड गुजरात जायंट्स के खिलाफ भी चार टैकल पॉइंट स्कोर किया था, हाईफाई से एक टैकल पॉइंट बच गया था, लेकिन ओवरऑल इन दो मैचेस में नौ टैकल पॉइंट्स इनके पास हो चुके हैं एंड बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। नंबर दो की तरफ बढ़े तो नंबर दो पे यूपी योद्धास के सुमित है जो यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है। इन्होंने दो मैचेस खेले, इन इन दो मैचेस में इनके पास दस टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं। यू मुंबा के अगेंस्ट दो टैकल पॉइंट स्कोर किया था एंड हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट इन्होंने आठ टैकल पॉइंट स्कोर किए थे एंड एक डिफेंडर के द्वारा आठ टैकल पॉइंट स्कोर करना एक बहुत ही बड़ी बात है। एंड सुमित आप जो पिछले मैच में जो परफॉर्मेंस दिखाया बहुत ही तारीफ करने वाला परफॉर्मेंस है। एंड इसी के साथ अब यहाँ पे हम बढ़ चुके हैं नंबर एक की तरफ। नंबर एक पे गुजरात जायंट्स के सोमबीर गुलिया है। सोमबीर गुलिया राइट कॉर्नर के डिफेंडर है एंड इन्होंने चार मैचेस खेले एंड इन चार मैचेस में इनके पास तेरह टैकल पॉइंट्स हो चुके हैं। तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट दो टैकल पॉइंट स्कोर किया, बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट पांच टैकल पॉइंट्स किया जिसमें हाईफाई जड़ा, यू मुंबा के अगेंस्ट एक tackle point and Patna Pirates के अगेंस्ट हाईफाई जड़ा। तो दो मैचेस में इन्होंने हाईफाई स्कोर किया एंड बाकी के जो दो मैचेस थे उसमें इन्होंने डिसेंट सा परफॉर्मेंस दिखाया। अभी जो डिफेंडर जिनके पास सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट्स है वो यहाँ पे सोमबीर गुलिया है। आपका फेवरेट डिफेंडर इस लिस्ट में है कि नहीं आप कॉमेंट करके जरूर बताएगा। एंड बेंगलोर लेग कंप्लीट होने के बाद आपको क्या लगता है इसमें कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है कि नहीं, आप अपनी राय कमेंट बता सकते हो। एंड टॉप टेन डिफेंडर्स का वीडियो आपने देख लिया है तो टॉप टेन रेडर्स का वीडियो भी आप देख सकते हो, उस पर भी वीडियो बनाया है, लेफ्ट साइड पे शो हो रहा होगा एंड राइट साइड पे pkl season 10 का नया पॉइंट्स टेबल मैंने शो किया है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.